Welcome back guys, उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि हम WordPress में पेज कैसे क्रिएट करते हैं और जो पेज हम क्रिएट करेंगे उसे हम वेबसाइट पर कैसे शो करवाएंगे, कैसे आप उनके मेन्यूज को सेट करेंगे। ये पूरा प्रोसेस हम आज की इस वीडियो के अंदर देखेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। अब यहाँ पर दो चीज़ें होंगी, एक हम डैशबोर्ड के अंदर कहाँ पर पेजेस बनाएंगे और जो पेजेस बनाएंगे उनको हम अपने मेन्यू में ऐड कहाँ से कर सकते हैं। देखो, जो हमारा WordPress है ये हमें प्योरली डायनामिक वेबसाइट बनाने का ऑप्शन देता है। प्योर डायनामिक वेबसाइट बनाने का मतलब ये हुआ, जो आप पेजेस बनाते हैं वो आप वो सारे के सारे डायनामिक होते हैं। डायनामिक मतलब कि आप पेजेस चेंज भी कर सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, आप उनका नाम भी अपडेट कर सकते हैं। पेजेस बनाने के लिए आपको हम डैशबोर्ड में चलते हैं। डैशबोर्ड में यहाँ पर हमने देखा था हमारे पास बहुत सारी ऑप्शंस थी। यहाँ पर हम सिंपल जाएंगे पेजेस में, ठीक है। अब पेजेस में हम हमें आगे भी दो ऑप्शन दे रहे हैं, एक दे रहा है ऑल पेजेस, एक दे रहा है ऐड न्यू। सबसे पहले हम जाएंगे ऑल पेजेस पे। अब जिस तरह हमने थीम में देखा कि वो हमें तीन सैंपल डिफॉल्ट के तौर पे वो हमें तीन थीम पहले से देता है, ठीक है। यहाँ पर भी उसने हमें पहले से दो पेजेस बना के दिए हुए हैं। तो मैं क्या करता हूँ, मैं सिंपल इनको यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ। यहाँ पर हम जाएंगे मूव टू ट्रैश अप्लाई। अगर हमारा पेजेस हम डिलीट करना चाहते हैं अपने किसी भी पेज को, तो हम उसको सिंपल इस तरीके से डिलीट कर सकते हैं। अब यहाँ पर न्यू पेज बनाने के लिए हमारे पास दो ऑप्शन है, एक तो हम यहाँ पर क्लिक करें ऐड न्यू, एक है हम पेजेस में डायरेक्ट यहाँ पर क्लिक कर दें। दोनों को सेम ही होगा, तो आप कहीं पे भी कर सकते हैं। मैं इधर ऐड न्यू पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। ऐड न्यू पे क्लिक करने के बाद ये मेरा न्यू ओपन हो गया इंटरफेस। अब यहाँ पर वो हमसे टाइटल मांग रहा है, ठीक है, मतलब जो आप अपने पेज का नाम रखना चाहते हैं वो आप इधर दें। मैं इसको टाइटल दे देता हूँ होम का, ठीक है। अभी इसके अंदर जो कंटेंट आएगा, अभी हम कंटेंट नहीं डालेंगे, अभी हम सिंपल इसका पेज का नाम रख देंगे। तो मैं इसको पब्लिश कर देता हूँ सिंपल, ठीक है। फिर से हम वापस जाते हैं, एक और पेज बना लेते हैं ऐड न्यू, और इसका नाम मैं रख देता हूँ अबाउट अस। इसको भी हम पब्लिश कर देते हैं, सिंपल पब्लिश। फिर से हम वापस जाते हैं, एक और मैं पेज बना लेता हूँ ऐड न्यू, और इसका नाम मैं रखता हूँ कोर्स, ठीक है। फिर से हम पब्लिश करते हैं, पब्लिश। तो ये हमारा पब्लिश हो गया, ठीक है। आपके तीन पेजेस बन गए, एक आपका होम बन गया, एक आपका अबाउट अस बन गया, एक आपका कोर्स बन गया। अभी हमने सिर्फ पेज बनाए हैं, हमने इनका कंटेंट, इमेज या किसी तरह हमने इनको, हमने अभी कोई चीज इनको नहीं दी। ये मैं आपको बताऊंगा कि हम ये किस तरह करेंगे। जो आपका थीम आपको डिस्प्ले कर रहा है उसके अकॉर्डिंग आपका डेटा आपको डिस्प्ले हो जाएगा। तो अब हम देखते हैं, मैं इधर जाता हूँ, इसको हम करता हूँ सिंपल रिफ्रेश। तो ये देखें यहाँ पर हमारे पास अबाउट अस, फिर कोर्स, ये सारे हमारे पास पेजेस आ गए हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि आप किस तरह इन पेजेस को अपने मेन्यू में ऐड करेंगे। तो मेन्यू बनाने के लिए हम क्या करते हैं, सिंपल यहाँ पर जाएंगे अपीयरेंस में। अपीयरेंस में ये देखें आपको यहाँ पर मेन्यू का ऑप्शन देगा, आपने सिंपल मेन्यूज पे क्लिक करना है।
यहाँ पर हम क्या करते हैं, हम वो कह रहा है क्रिएट मेन्यू, तो इसका नाम मैं रखता हूँ टॉप। ये देखें मेरा आ गया टॉप मेन्यू। आप कोई भी नाम रख सकते हैं, मैं इधर इसका नाम सिंपल टॉप मेन्यू रखूंगा, ठीक है। और इसको मैं क्रिएट मेन्यू कर देता हूँ, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, मैं यहाँ से व्यू ऑल, इसको हम इनको सिलेक्ट ऑल करके, बल्कि सिलेक्ट ऑल नहीं, इसको ऐड टू मेन्यू कर देते हैं। तो ये देखें ये मेरे सिंपल ऐड टू मेन्यू हो गए। और यहाँ पर, अ, ये ज़रा इसको भी हम रिमूव कर देते हैं। मेरे से मुझे लगता है दो दो दफ़ा ऐड हो गए हैं, तो इसको भी हम कर देते हैं रिमूव, इसको भी रिमूव। अच्छा, अब ये आपके, आपने एक मेन्यू बनाया, उस मेन्यू के अंदर आपने ये तीन पेजेस ऐड कर दिए। अब अगर आप इनकी सीक्वेंस चेंज करना चाहते हैं, आप कह-, चाहते हैं कि होम के बाद कोर्स आए, तो आप सिंपल इनको ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हैं। ये मैं इसको ड्रैग करके ऊपर ले गया, मैं चाहता हूं कि मेरा होम के बाद कोर्स आए, कोर्स के बाद अबाउट अस आए। तो अब हम क्या करते हैं, अब हम इधर देख लेते हैं। यहाँ पर वो हमें कह रहा है ऑटो ऐड पेजेस, ठीक है, यानी आपका जो भी नया पेज बनेगा अगर आप इसको चेक करते हैं तो वो खुद ही आपके इस मेन्यू में ऐड हो जाएगा। और डिस्प्ले लोकेशन प्राइमरी मेन्यू, मैं इसको सेव मेन्यू करता हूँ और इधर से मैं वापस जाता हूँ, इसको हम करते हैं तो ये देखें होम कोर्स अबाउट। हमारा सिंपल क्या हुआ, उसने हमें सिंपल, मैं इधर होम पे चला जाता हूँ, उसने सिंपल हमें तीन पेजेस बना दिए और उनके मेन्यू दे दिए। देखें अगर मैं यहाँ से इसको ऊपर कर लेता हूँ, अब मैं इसको सेव करता हूँ और यहाँ पे जाते हैं तो ये देखें मेरा अबाउट अस पहले आ गया, कोर्स बाद में आ गया। यानी हम यहाँ से जाके इनकी हम तरतीब चेंज कर, कर सकते हैं, जिस तरह हम चाहें चेंज कर सकते हैं। हम इसको सिंपल इधर करेंगे और सेव मेन्यू, अब वापस से जाके मैं इसको रन कर देता हूँ तो ये देखें मैंने रिफ्रेश किया तो अबाउट अस यहाँ पर आ गया। अब हमने ये भी देख लिया कि हम पेज क्रिएट किस तरह करते हैं, फिर हमने ये भी देख लिया कि हम उसको मेन्यू में किस तरह ऐड करते हैं। अब हम देखते हैं हम उसके अंदर कंटेंट किस तरह ऐड करते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, सिंपल मैं डैशबोर्ड में जाता हूँ, अ, पेजेस में, उम, मैं अपने होम पे क्लिक करता हूँ, एडिट। अच्छा, अब हमें इसके लिए थोड़ा सा ज़रा कंटेंट चाहिए होगा। मैं कंटेंट कहीं से इंटरनेट से पकड़ लेता हूँ, मैं यहाँ यही कंटेंट पकड़ लेता हूँ। इसको मैं करता हूँ सिंपल कॉपी और यहाँ पर ला के मैं इसको कर देता हूँ पेस्ट, ठीक है। ये हमारा सिंपल ए के अंदर हम जो भी कंटेंट लिखना चाहते हैं अपने होम के अंदर, वो हमारा सिंपल यहाँ पर आ गया। अब मैं चाहता हूँ मैं सिंपल इसके अंदर एक पिक्चर भी ऐड कर दूं, तो मैं क्या करूँगा, मैं सिंपल यहाँ पर जाऊँगा, अ, पेज, और पेज पे हम नीचे जाएंगे फीचर्ड इमेज। आपने फीचर्ड इमेज पे सेट फीचर्ड इमेज पे जाना है। अब यहाँ पर आपने मीडिया लाइब्रेरी में जाना है। मैं मीडिया लाइब्रेरी में जाता हूँ, इधर से मैं सिलेक्ट फाइल करता हूँ और यहाँ से मैं कोई भी फाइल सेलेक्ट कर लेता हूँ। अ, मैं ये स-, ये पिक्चर ऐड कर लेता हूँ, ओपन।
तो ये देखें ये हमारी आ गया। हम क्या करते हैं, सिंपल सेट फीचर। अब हमने ये कर दिया, हमारी यहाँ पर क्या हुआ, सिंपल यहाँ पर हमारी पिक्चर आ गई, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर आपका ये जो है ये आपको एक, हम इसको यहाँ से ये देखें, हम इसको यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं, मैं इसको बोल्ड भी कर सकता हूँ यहाँ से। ये देखें मेरा ये बोल्ड हो गया। अब मैं इसको वापस से आगे करूँगा तो ये वापस से हो जाएगा मेरा। तो ये देखें, यानी हमारे पास इधर भी इसके अंदर भी एक एडिटर है, इससे भी सब कुछ कर सकते हैं। अब मैं क्या करता हूँ, मैं इसको अपडेट करता हूँ, अपडेट, ये अपडेट हो गया हमारा। अब हम यहाँ पर जाते हैं, मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, तो होम पे क्लिक करते हैं हम, तो ये देखें ये हमारा सारा कंटेंट आ गया होम का। ये देखें ये पिक्चर जो हमने ऐड की थी, अ, यहाँ पर, ये हमारी पिक्चर आ गई और ये हमारा सारा कंटेंट आ गया, ठीक है। तो ये सिंपल सा तरीका था। हमने इस वीडियो में क्या-क्या देखा, हमने पेज क्रिएट किया, पेज क्रिएट करने के बाद हमने मेन्यू में उसको ऐड किया, मेन्यू में ऐड करने के बाद हमने देखा कि हम उसके अंदर कंटेंट किस तरह ऐड करते हैं, उसके अंदर पिक्चर किस तरह ऐड करते हैं, फिर हम उसको अपने पेज पे शो किस तरह करवाते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने आज की इस वीडियो में डिस्कस की। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आया होगा। अगर आपको समझ नहीं आया या आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।